हेलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इगनु के दिसमबर 2023 टेर्मेट एक्जामिनेशन की होल टिकट यानि की आपके एडमिट कार्ड जारी होगा या नहीं या आप कैसे चेक कर सकते हैं इगनु के ओफिचल वेबसाइट पर इसके बारे में जानकारी देंगे सबसे पहले वेलकम तो माई यूटूब चैनल एएएस एक्जुकेशन जैसा कि आप सभी को पता हैं कि इगनु के दिसमबर 2023 टेर्मेट एक्जामिनेशन के लिए ODL and mode and online mode दोनों के लिए date sheet जारी कर दी गई है और examination form भी fill up किये जा रहे हैं without late fees तो आज किस वीडियो में चेक करने वाले हैं कि कैसे आपका अपना खुद का status चेक कर सकते हैं कि आपका whole ticket यानि की admit card दिसमबर 23 टेर्मेट एक्जाम के लिए जारी होने वाला है या नहीं चेक करना होगा step by step information आपको दिखाता हूं वीडियो हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको इगनु के official website google पे open करनी है www.ignu.ac.in जैसे ही open करेंगे आपको अपने browser से desktop site कर लेना है ताकि आपको किसी भी प्रकार की problem का सामना ना करना पड़े और homepage पर आकर के alert section में अगर आपका online mode है तो आपका jump home वाला link ओपन करना होगा और online mode है तो आपको ये वाला link ओपन करना होगा ये audio का link है और ये online mode का link है तो ensure करने के बाद आपको particular आप open कर लेंगे open करने के बाद आपको इसके bottom में आना है और check for status if already registered पे click करना है इस पे click करेंगे तो यहाँ पे आपना enrollment number और date of birth एंटर करेंगे और submit पे click करेंगे तो इस तरह की information आपके सामने display होगी जो आपको दिखाने वाला हूं कि आपने examination form य यहाँ पे नहीं जाटा आ रहा है इसका मतलब है कि आपका exam form नहीं परा गया है आप अपना examination form immediately भर ले 10 नौमबर तक without late fees उसके बाद regional center से 1100 रुपे late fees के साथ बर पाएंगे आज कि इस वीडियो में इतना ही link direct video के description में available है मिलते हैं इनू के नई update के साथ